अकल्त्रा पुलिस ने नबालिक लड़की को साधी का जहांसाद दे कर दुसकर्म करने वाले आरोपी दिपप गिरपतार किया है और उसे न्याई किरासत में जेल भेज दिया है मिली जानकारी के अनुसार अकल्त्रा थाना छेतर की रहने वाली नबालिक लड़की के परिजन ने अकल्त्रा थाने में रिपोर्टाज प्राय था कि उसकी नबालिक लड़की को कोई अज्याद वेक्ति बहलाब खुसला कर भगा कर ले गया है रिपोर्ट पर पुलीस ने आरोपी के विरूद आईपीसी की धार 363 के ताज जूरमदार किया था और तप्तीस में जूटी हुई थी इस दोरान पुलीस को आरोपी की अकलत्रा रेल्वे इस्टेशन के पास होने की सुचना मिली थी जिसके बाद पुलीस ने दबिज दी और आरोपी दीपक को पकड़ा पुलीस ने आरोपी दीपक के पास से नबालिक लड़की को बरामत किया है और उसे पूस्ताज में पता चला कि आरोपी दीपक ने उसे साधी का जहासत दे कर अपने साथ पूरे ले गया था और उसके साथ दूसकर्म किया है नबालिक लड़की के बयान के बाद पूलिस ने आरोपी दीपक के खिलाप IPC की धार 366 का 376 और 508 की धारा 46 भी जोड दिया है आरोपी दीपक को पूलिस ने गिरफतार कर लिया है और उसे न्याय की रासत में जेल भेज दिया है